Channel Indian study classes ICS में मैं आप लोगों के समक्ष लेकर प्रस्तुत हूँ math का अपना पहला लेक्चर। यह लेक्चर आगामी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होगा, जो निम्न प्रकार हैं: संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, लोअर सबऑर्डिनेट पीसीएसजे, कर्मचारी चयन आयोग, रेलवे बोर्ड, रेलवे भर्ती बोर्ड, अन्य सभी स्टेट टीचर्स एग्जाम के लिए, बीएड के लिए, इंटरमीडिएट और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। संख्या पद्धति number system की सर्वप्रथम हम बात करते हैं अंक और संख्याएं क्या होती हैं। बेसिकली आप लोग जानते हैं कि संख्याएं मूल रूप से दस होती हैं, जीरो से और नौ तक। Zero one two three four five six seven eight nine, ये आपकी मूल संख्याएं हैं जिनके बिहाफ पे आगे की संख्याओं को रिप्रेजेंट किया जाता है। इन वह इन संख्याओं का योग हो सकता है, इन संख्याओं का सब्ट्रैक्शन हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन हो सकता है और डिवाइडेशन हो सकता है। इसके बिहाफ पे दशमलव संख्याएं बनाई जाती हैं, rational number बनाए जा सकते हैं, इरेशनल नंबर भी होते हैं, सम संख्याएं, विषम संख्याएं इन्हीं संख्याओं के आधार पे ही बनती हैं। इन संख्याओं को लिखने का एक इंडियन फॉर्मेट है और एक इंटरनेशनल फॉर्मेट है, बस उसमें थोड़ा सा कुछ अंतर है। बाकी न्यूमेरिकल फॉर्मेट में एक ही होता है, लेकिन आपके अगर शब्दों में कहें वर्ड के फॉर्म में, तो उसमें लिखने में एक फॉर्मेट है, एक अलग फॉर्मेट है, मतलब वर्डिंग चेंज हो जाती है। जैसे हम बात करते हैं इंडियन फॉर्मेट में तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, इस फॉर्मेट में लिखते हैं। मैंने एक example लिया है, तेरह करोड़ पैंतालीस लाख छप्पन हजार पाँच सौ इक्कीस। यहाँ पे एक इकाई को दो, दहाई को पाँच, सैकड़े को छः, हजार को पाँच, दस हजार को पाँच, एक लाख को चार, दस लाख को एक, और उसके बाद तीन जो है आपका रिप्रेजेंट करता है एक करोड़ को, और वन जो कब रिप्रेजेंट करता है तेरह, मतलब दस करोड़ को, अर्थात यह बना तेरह करोड़ पैंतालीस लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ इक्कीस। इसी प्रकार हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय इंटर, इंटरनेशनल नंबर्स की। बस इसका फॉर्मेट भी इस प्रकार है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, सौ हज़ार मिलियन, दस मिलियन, सौ मिलियन, बिलियन, इस फॉर्मेट में आगे भी लिखते हैं। आइए हम इसको जानते हैं एक फॉर्मेट के रूप में कैसे लिखेंगे। आज हम लोग क्लास में इस प्रेजेंटेशन में पढ़ेंगे इंडियन पद्धति और इंटरनेशनल पद्धति में जो अंकों का रिप्रेजेंटेशन होता है कि हम उसको किस फॉर्मेट में लिखते हैं, इसके बारे में हम जानेंगे। अगर हम भारतीय पद्धति की बात करते हैं तो भारतीय पद्धति में मैंने एक नंबर लिया है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने एक नंबर लिया है, उस नंबर को हम देख लेते हैं। मैं वह नंबर एक एक अंक पढ़ूंगा, फिर बाद में मैं उसको डिटेल में कैसे पढ़ते हैं ये भी बताऊंगा आपको। दो two five four seven eight nine six three two one four three, ये नंबर मैंने लिया है। अब इसको इंडियन फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे और इंटरनेशनल फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे, कैसे पढ़ेंगे, ये हम जानेंगे। और पहले हम ये जान लेते हैं कि इंडियन फॉर्मेट में और इंटरनेशनल फॉर्मेट में बेसिक अंतर क्या है। हम खरब से स्टार्ट करते हैं। अगर हम इंडियन फॉर्मेट में कि खरब कहते हैं एक किसी संख्या को, तो वह, वह संख्या आपकी इंटरनेशनल फॉर्मेट में सौ बिलियन कहलाती है, दस अरब दस बिलियन कहलाती है, एक अरब बिलियन कहलाती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक अरब एक बिलियन कहलाती है, एक अरब एक बिलियन के बराबर होता है। यह बात नोट कर लीजिए। यह बात अगर आपको मालूम रहेगी तो आप इसके आगे के फॉर्मेट को आसानी से लिख पाएंगे। एक अरब एक अरब एक बिलियन के बराबर होता है, दस करोड़ सौ मिलियन के बराबर होता है, दस करोड़ सौ मिलियन के बराबर होता है, करोड़ दस करोड़ दस बिलियन के बराबर होता है, करोड़ दस मिलियन के बराबर होता है, करोड़ दस मिलियन के बराबर होता है, दस लाख मिलियन के बराबर होता है, दस लाख मिलियन के बराबर होता है, एक अरब बिलियन के बराबर होता है, दस लाख मिलियन के बराबर होता है और एक अरब बिलियन के बराबर होता है। लाख की बात करें तो एक लाख सौ हज़ार के बराबर होता है, दस हज़ार दस हज़ार के बराबर होता है, हज़ार हज़ार के बराबर होता है। बाकी फार्मा वही है जो अपने इंडियन पद्धति में है। सैकड़े को सैकड़ा, दहाई को दहाई, इकाई को इकाई के नाम से जानते हैं। अगर हम जो सामने नंबर लिखा हुआ है, मैंने अभी आपको पढ़ के बताया है, उस नंबर की बात करते हैं तो वो उस नंबर को मैं आपको इंडियन पद्धति में बताता हूँ कैसे पढ़ेंगे।
दो खरब चौवन अरब अठहत्तर करोड़ छियानवे लाख बत्तीस हज़ार एक सौ तिरालीस। यह पढ़े हम किसमें, मैं एक बार फिर पढ़ता हूँ। दो खरब चौवन अरब अठहत्तर करोड़ छियानवे लाख बत्तीस हज़ार एक सौ तिरालीस। अगर हम इसको पढ़ते हैं आपके इंटरनेशनल फॉर्मेट में तो इसको कैसे पढ़ेंगे? इसको दो सौ चौवन, ध्यान से सुनिएगा, दो सौ चौवन बिलियन सात सौ नवासी मिलियन सात सौ नवासी मिलियन छः सौ बत्तीस हज़ार छः सौ बत्तीस हज़ार एक सौ तिरालीस। इसको हम ऐसे पढ़ेंगे। फिर से पढ़ता हूं मैं, ध्यान से सुनिएगा। दो सौ चौवन बिलियन सात सौ नवासी मिलियन छः सौ बत्तीस हज़ार एक सौ तिरालीस। इसको इस फॉर्मेट में हम पढ़ते हैं। आज मैथ के लेक्चर में इतना ही। मैं अपनी बारी को यहीं पे विराम देता हूँ। नए लेक्चर में आप लोगों से फिर मैं रूबरू होऊंगा कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। शुभ दिन।